Good morning friends, welcome back to my channel SONI EDUCATION POINTS। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। अभी मैं आप लोगों के लिए लाया हूं प्रधान शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 से संबंधित महत्वपूर्ण VVI प्रश्न। तो देर नहीं करते हुए मैं शुरू करता हूं। स्वतंत्र भारत के स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? जी हाँ, तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है, वल्लभ भाई पटेल, यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम होम मिनिस्टर थे जब भारत आजाद हुआ था। दो नंबर है, पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति देने वाला सर्वोच्च निकाय है, कौन है? वित्त मंत्रालय, लोकसभा, राष्ट्रीय विकास परिषद और राज्यसभा। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति देने वाला जो निकाय होता है, सर्वोच्च निकाय, उसे राष्ट्रीय विकास परिषद कहते हैं, यानी दो का सी। तीन नंबर है, भारत प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि था। क्या था? पाणिनि का नाम आप लोगों ने सुना होगा, पाणिनि का व्याकरण वगैरह वगैरह। तो तीन का फ्रेंड्स हो जाएगा बी, एक व्याकरण शास्त्री थे। पाणिनि जो है संस्कृत व्याकरण के ज्ञाता थे और व्याकरण शास्त्री थे। चार नंबर है, निम्नलिखित में से किसने भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था? ऑप्शन है अफगानों ने, अरबों ने, मंगोलों ने और तुर्कों ने। जी हाँ फ्रेंड्स, आपका गेस बिल्कुल सही है, अरबों ने किया था सबसे पहले भारत पर आक्रमण। चार का बी। पांच नंबर है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कौन सी योग्यता आवश्यक नहीं है? ध्यान देंगे, योग्यता की बात हो रही है तो भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए इसमें से कौन सी योग्यता नहीं है? भारत का नागरिक, 35 वर्ष से अधिक आयु, लोकसभा का सदस्य, कोई लाभकारी पद का अधिकारी न हो। जी हाँ, तो फ्रेंड्स पांच का सी है, लोकसभा का सदस्य। राष्ट्रपति चुनाव के लिए यह योग्यता आवश्यक नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे, सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखी है? यह बहुत ही अच्छी पुस्तक है, फेमस है, जिसके लेखक है दयानंद सरस्वती। याद रखेंगे फ्रेंड्स, सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन के अध्यक्ष गांधी जी थे? जी हाँ, तो ऑप्शन है ए में बम्बई, सूरत, बेलगाम, नागपुर। तो फ्रेंड्स सेवन का आंसर हो जाएगा सी, बेलगाम जो है, बेलगाम अधिवेशन हुआ था, उसी के अध्यक्ष गांधी जी थे। और मैं बता दूं कि गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अलग कब हुए थे, इस्तीफा दिए थे या अलग हुए थे? उन्नीस सौ चौंतीस में। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के लिए आजाद हिंद फौज की संकल्पना मूलतः किसने प्रस्तुत की? जी हाँ फ्रेंड्स, तो यह संकल्पना की बात हो रही है कि आज़ाद हिंद फौज की संकल्पना मूलतः किसने प्रस्तुत की, तो उनका नाम है, वो महापुरुष थे रास बिहारी बोस। आठ का ए। नाइन नंबर है, एक विशाल सार्वजनिक स्नानागार ग्रेट बाथ सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल से मिला है? जी हाँ, वो स्थल है मोहनजोदड़ो। नाइन का डी। टेन नंबर है कि रा, संयुक्त राष्ट्र महासभा का कार्यालय है। याद रखेंगे फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र महासभा का कार्यालय कहाँ पर है? तो है न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क यानी दस का सी। इलेवन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमिलित नहीं है? जी हाँ, तो चिनुक यूएसए, फान आल्प्स पर्वत, सीरिको कनाडा, लू भारत। तो इसमें से एक जो है गलत है, जो सीरिको है कनाडा में नहीं है। सी ग्यारह का सी जो है यह युग्म जो है सुमिलित नहीं है। बारह नंबर है, निम्न में से कौन सौरमंडल का सदस्य नहीं है? नक्षत्र, धूमकेतु, ताराकार, उपग्रह। तो बारह का हो जाएगा सी, ताराकार जो है सौरमंडल का सदस्य नहीं है। तेरह नंबर है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? उद्योगों से, पावर ग्रिड से, खनिज से या राजमार्ग से? तो फ्रेंड्स मैं बता दूं तेरह का डी है राजमार्ग से। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना राजमार्ग से है, जो सड़क की निर्माण होती है स्टेट हाईवे, उससे है। विश्व का सबसे बड़ा समुद्री पुल, समुद्री पुल स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा समुद्री पुल कहाँ पर स्थित है? तो मैं बता दूं फ्रेंड्स कि 14 का जो है आंसर चीन में है, चाइना में है। वह सबसे बड़ा समुद्र में पुल बनाया है चाइना ने। पंद्रह नंबर है, इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट किस वर्ष लागू किया था? तो स्टाम्प एक्ट की बात हो रही है कि इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट लागू किया था, कब किया था? तो वह है उन्नीस सत्रह सौ पैंसठ में, याद रखेंगे। और अगला प्रसिद्ध झील के बारे में है सवाल कि सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक काल में हुआ? सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक के काल में हुआ? तो वो है चंद्रगुप्त। सोलह का डी। सत्रह नंबर है, याद रखेंगे फ्रेंड्स, सत्रह नंबर है कि कुलगर्दी डैश के लिए प्रसिद्ध है। जी हाँ, कुलगर्दी जो है डैश के लिए प्रसिद्ध है, यूरेनियम, थोरियम, हीरा, सोना। तो सत्रह का हो जाएगा सोना। कुलगर्दी में सोना अधिक मिलता है। कुलगर्दी सोना के लिए प्रसिद्ध है। अठारह नंबर है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? जी हाँ, यह अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बहुत ही प्रसिद्ध है, तो आप जानते हैं तो बताएं, मुझे कमेंट करें। अठारह का क्या होगा आंसर? अठारह का क्या होगा? संविधान संशोधन से है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन, यानी अठारह का डी आंसर बिल्कुल सही है। साठ टापुओं का शहर आप जानते हैं, साठ टापुओं का शहर कहाँ किसको कहा गया है? तो मुंबई को। और यह सवाल है कि साठ टीलों का शहर, सिटी ऑफ सेवन हिल्स, किस देश में है? तो उन्नीस का हो जाएगा बी, रोम में है। साठ टीलों का शहर रोम में है। और यह बीसवां नंबर सवाल है कि अशोक के प्रस्तर अभिलेख डैश के प्रतीक थे। अशोक के जो अभिलेख थे किसके प्रतीक थे? तो आज का आंसर है प्रशासन का, बीस का सी। इक्कीस नंबर है, शारदा अधिनियम संबंधित है। ऑप्शन है विधवा पुनर्विवाह से, बाल मजदूरी से, अंतरजातीय विवाह से और बाल विवाह से। तो इक्कीस का फ्रेंड्स हो जाएगा डी, बाल विवाह से है। शारदा जो है, शारदा अधिनियम संबंधित है बाल विवाह से, याद रखेंगे। बाईस नंबर है, जोते हुए खेत का प्रमाण सिंधु सभ्यता के किस स्थान से मिला है? याद रखें फ्रेंड्स कि जोते हुए खेत का प्रमाण सिंधु सभ्यता के किस स्थान से मिला है? कालीबंगा, दैमाबाद, लोथल, आलमगीरपुर। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स कि 22 का ए हो जाएगा कालीबंगा से मिला है। तेईस नंबर है कि बांग्लादेश का सृजन कब हुआ? जी हाँ फ्रेंड्स कि बांग्लादेश का सृजन कब हुआ? तो वो है 1971 में, 1971, तेईस का बी। चौबीस नंबर है, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से कौन सा तप्त स्थल में शामिल है? तो वह कौन सा स्थल है? तो उसका आंसर हो जाएगा चौबीस का ए, पश्चिमी घाट। पच्चीस नंबर है, निम्नलिखित में कौन सा एक उपनिषद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? तो पच्चीस का फ्रेंड्स हो जाएगा सी, सामंतवाद। छब्बीस नंबर है, भाषण अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्रदत्त है, ये संविधान के किस अनुच्छेद से छेद में है? तो छब्बीस का फ्रेंड्स हो जाएगा बी, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के द्वारा भाषण में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है हमें। और अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, बिहार एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की सम्मिलित परियोजना है। 28 का हो जाएगा बी, गंडक परियोजना। 29 नंबर है, सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? याद रखेंगे, सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो वो है फ्रेंड्स कोलकाता में, जिसकी राजधानी कोलकाता की राजधानी कहाँ है? पश्चिम बंगाल की ही राजधानी कोलकाता। याद रखेंगे फ्रेंड्स, कोलकाता में ही सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। तीस नंबर में है कि भूमिपुत्र, भूमिपुत्र शब्द किस समस्या से संबंधित है? क्षेत्रवाद, जातिवाद, भाषावाद, सांप्रदायिकता। जी हाँ, तीस का ये हो जाएगा क्षेत्रवाद, क्षेत्रवाद से संबंधित है भूमिपुत्र। इकतीस नंबर है समान मृदा में, जी हाँ, समान मिट्टी में कार्बन तथा नाइट्रोजन सी अनुपात एम का, यानी कार्बन तथा नाइट्रोजन का अनुपात होता है। जी हाँ, याद रखेंगे इसका अनुपात होता है पंद्रह अनुपात एक, कार्बन पंद्रह तो नाइट्रोजन वन होता है। तो फ्रेंड्स ये थे बहुमूल्य VVI प्रश्नोत्तर जो आगामी होने वाली प्रधान शिक्षक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। आप इसी प्रकार तैयारी करें। मेरी हार्दिक शुभकामना आप सबों के साथ है। धन्यवाद।